और दोस्तों आज हम पहुंचे हैं हरियाणा का जिला कैथल और कैथल का गांव करोड़ा, जिसको कोड़ा के नाम से जानते हैं। और दोस्तों जब भी हम इस एरिया में आते हैं तो यहाँ की जो बोली है, जो भाषा है, बड़ी प्यारी लगती है। तो सांप हमें दिखाई दे चुका है, सांप पकड़ने के लिए आए थे। अब कौन सा है वो भी हम क्लियर नहीं देख पाए क्योंकि नीचे मिट्टी है और ईंटें हैं और पास में ईंटों का चट्टा। तो चलिए देखते हैं भाई कौन सा सांप है और आपको भी सांप दिखाते हैं। ये रहा। और दोस्तों ये देखिए सांप दिखाई दे चुका है। और जो आसपास जितनी भी पब्लिक खड़ी है, जो जनता खड़ी है, उसको भी ये सांप दिखाई दिया। जैसा कि इन्होंने हमें बताया था, हमने अंदाजा लगाया, हालांकि इन्होंने ईंटों के बीच में देखा था, चट्टे के बीच में, लेकिन इनको चकमा देते हुए छुप गया। जा आए, लोकेशन चेक की, अंदाजा लगाया और हमारा अंदाजा बिल्कुल सही निकला। तो सांप हमें दिखाई दे चुका है। चलिए इसको बाहर निकालते हैं। बड़ी बड़ी गाड़ियां में तो काटना पड़ा जी, छोटे छोटे सांप एक एक फुट के। और गाड़ी तो पूरा महाभारत हुआ है, गाड़ी में सांप पकड़ना, बड़े बड़े पुर्जे हुए। बड़ा सांप है जी,
बड़ा है जी पूरा।
ये रहा। हम्म बड़ा सांप है जी।
लोग रोज आ जाए तो देख ले।
छोटे बच्चे ने पीछे कर दियो।
ना बाप बड़े भी हो जाए किसने के गई है। बड़े के गई है।
फंस रहा के
हाँ टूट टूट जाएगा, टूट जाएगा बड़ा। हाँ तो जूता बच गया, क्या बात है। क्या बचला मैं जाना
एक बार रोक ले, मैं इसकी सुन ले। चल चल चला अंदर। ये तो सर का है ना जी, आगे
आगे जगह है नहीं है।
जगह नहीं आगे।
Not side.
ये भी भाई।
इसको नहीं आ गया तो
मेरे तो रात का पहला तुम्हें खड़े मेरा अंदर
मैं खड़े पर मैं मैं तो पहले नहीं वो था थोड़ा का नहीं ध्यान।
और दोस्तों अरे बीबी देखना जतन दूर रही भाई छोटी
हाँ तो दोस्तों काफ़ी ये छटपटाट कर रहे हैं, और क्योंकि लोकेशन ऐसी थी कि हम इसको खींचना भी नहीं चाहते थे, इंटो के अंदर था, तंग जगह में था, खींचते तो इसको नुकसान होता। लेकिन फिर इसका नाम है घोड़ा पछाड़, और घोड़े की फुर्ती से निकला और जनता खड़ी थी, लेकिन हमने इसको तुरंत काबू भी कर लिया।
लेटो।
अंदर से बड़ा तेज आया था जी ये।
हाँ स्पीड में आया जी, गुस्से में भी है, वहाँ भी काटने की कोशिश कर रहा था, अभी भी गुस्से में।
मिनटों सेकंड लगाई जी ना अंदर से। मिनट दो लगाई जी पूरी, इतनी स्पीड से आया जी वहां से।
दो तो कहाँ लगाई, दो सेकंड लगाई है।
तो इतनी स्पीड से आया।
तो ठीक है दोस्तों, एक रेड स्नेक घोड़ा पछाड़, और इसका आप इरादा देख सकते हो, गुस्से में काटने की कोशिश करते हुए इसका जो मुंह फुलाते हैं कोबरा की तरह डराता है ये। और ये देखिए, और चलिए इसको हम डाल लेते हैं, इसको ज़्यादा तंग करना अच्छा नहीं क्योंकि इसको गुस्सा आएगा अभी और फिर ये वार भी कर सकता है।
जहरीला बहुत है सर।
तो चलिए इसको हम काबू कर लेते हैं और जल्द ही इसको जंगल में छोड़ देंगे। वो वहाँ तंग था ना यू, फिर एकदम से भाग पड़ा।
अब भाई ले वाले राम करना तो वहाँ से।
बस अब तो ये जंगल में ही निकलेगा जी। लो दो गिलास पानी ले आओ, पानी पी लिया।
हेलो।